Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम बात करेंगे Jiwaji विश्वविद्यालय के अंतर्गत होने वाली यूजी फाइनल ईयर यानी कि BA, BSc, BCom और BSc होम साइंस तृतीय वर्ष के छात्रों की जो open book प्रणाली से परीक्षा होनी है उसके बारे में पूरी डिटेल बताएंगे कि आपको कॉपी कैसी बनानी है, कॉपी में क्या लिखना है, कैसे लिखना है, कॉपी को जमा कैसे करना है। इसके अलावा जो भी बाकी और डिटेल है आपको परीक्षा संबंधित वो आज हम आपसे यहाँ पर शेयर करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं पूरी डिटेल। तो सबसे पहले आपको बता दें कि आपको जो कॉपी बनानी है तो उसके लिए क्या करना है, आपको सिंपल ए फोर साइज़ के जो प्लेन पेपर होते हैं, ए फोर साइज़ के प्लेन पेपर जो होते हैं उनको आपको लेना है और टोटल आठ पन्ने लेने हैं, आठ ली एट लीफ लेने हैं, ऐसे एक दो तीन इस प्रकार से टोटल एट लीफ्स लेने हैं आपको। तो कुल मिला के ये सिक्सटीन पेज हो जाएंगे और उस सिक्सटीन पेज के आगे आपको इस प्रकार से फ्रंट पेज का जो फॉर्मेट दे रखा है उसको स्टेपल कर देना है। तो आपकी इस प्रकार से एक कॉपी बन जाएगी। अगर आपके पास में वाइट पेपर नहीं है तो आप ए फोर साइज़ की जो रजिस्टर होता है लाइनिंग वाले, उसके भी आप पेज ले सकते हैं। इस प्रकार के इस यहाँ भी आपको एट लीव्स लेनी है टोटल और उनको आगे पीछे मिलाकर टोटल सोलह पेज की कॉपी बनेगी। उसमें भी आपको फ्रंट पेज में उसका फॉर्मेट आपको लगाना है जो Jiwaji विश्वविद्यालय के द्वारा दिया गया है। अगर प्रिंट आउट निकालने की फैसिलिटी है तो ठीक, अदरवाइज़ आप इसको हाथ से भी ड्रॉ कर सकते हैं अपने फ्रंट पेज में, लेकिन कोशिश करिए कि इसका प्रिंट निकलवा लीजिए और उसकी फ़ोटो कॉपी करके हर कॉपी पे अटैच कर दीजिए। तो इस प्रकार से आपकी कॉपी घर पे ही बनानी है, कहीं कॉपी के लिए परेशान नहीं होना है। आपको कॉपी कोई महाविद्यालय नहीं देगा, किसी विश्वविद्यालय के द्वारा कॉपी इशू नहीं की जाएगी। आपको अपने एग्ज़ाम की कॉपी घर पे ही बनानी है। समझ में आ गई होगी बात। या फिर आप ए फोर साइज़ का पेपर ले सकते हैं, वाइट पेज, उससे कॉपी बना सकते हैं, या फिर ए फोर साइज़ का रजिस्टर जो होता है लाइनिंग वाले, उसको भी आप लेकर कॉपी बना सकते हैं। कुछ बच्चों ने ये पूछा था, सर ए फोर साइज़ के जो प्लेन पेपर है उससे कॉपी बनाएंगे तो क्या उसमें लाइनिंग करनी है क्या? ज़रूरी नहीं आप लाइनिंग करें ही। अगर आपको बिना लाइन के आप लिखने में कैपेबल हैं, अच्छे अच्छी राइटिंग से लिख सकते हैं, तो आप डायरेक्ट वाइट पेज पे लिख सकते हैं, लाइनिंग करने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। क्लियर? तो ये थी कॉपी संबंधित डाउट जो कि आपके आ रहे थे मेरे पास में कि कॉपी कैसे बनानी है, कैसे लिखना है, उसमें क्या लाइनिंग करनी है, फ्रंट पेज लगाना अनिवार्य है कि नहीं है। तो कुल मिला के ये <clears throat> बातें थी। अब उसमें बात करेंगे इसके फ्रंट पेज जो है उसकी फॉर्मेलिटीज़ की। तो इसमें दे रखा है विश्वविद्यालय का नाम, तो आपको Jiwaji विश्वविद्यालय ग्वालियर लिखना है। फिर महाविद्यालय का नाम, आप अपने महाविद्यालय का नाम लिखेंगे जिस महाविद्यालय में आप अध्ययन कर रहे हैं। फिर कक्षा BA, BSc, BCom जिस भी क्लास में है आप उसका नाम लिखेंगे और तृतीय वर्ष। फिर छात्र का स्टेटस, अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं तो रेगुलर, प्राइवेट हैं तो प्राइवेट, ए टी के टी छात्र के रूप में परीक्षा दे रहे हैं तो ए टी के टी, अदरवाइज़ भूतपूर्व के रूप में दे रहे हैं तो वहाँ पर आपको भूतपूर्व या एक्स लिखना होगा। फिर इसके बाद अगला पॉइंट है विषय, तो आपको अपने विषय का नाम लिखना है जिस विषय की आपने कॉपी बना रखी है। क्लियर। प्रश्न पत्र का शीर्षक, यह शीर्षक आपके जो पेपर आएगा विश्वविद्यालय के द्वारा, उस विश्वविद्यालय के पेपर पर सबसे ऊपर आपका प्रश्न पत्र का शीर्षक और प्रश्न पत्र का कोड दिया होगा। फिर बात आती है रोल नंबर की, तो रोल नंबर ध्यान रखिएगा, आप यहाँ पर रोल नंबर जो ब्लॉक्स बने हैं उसमें एक ब्लॉक में केवल एक डिजिट लिखनी है और उसको स्पष्ट अक्षरों में, जो कि साफ अक्षरों में रहे और पठनीय हो, आसानी से पढ़ी जा सके, तो उस प्रकार से आप बनाएंगे उसको। अंकों और शब्दों दोनों में रोल नंबर सबसे साफ अक्षरों में लिखनी है, रोल नंबर में कोई गलती नहीं करनी है, अदरवाइज आपकी कॉपी मिस होने के पूरे चांसेस हैं और आपका रिजल्ट विदहेल्ड या फेल हो सकता है। फिर आता है एनरोलमेंट नंबर, प्रश्न पत्र का दिनांक, उत्तर पुस्तिका जमा करने का दिनांक और केंद्र पर जमा की गई उत्तर पुस्तिका के कुल पृष्ठों की संख्या, टोटल पेजेस। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे प्रश्न पत्र का दिनांक, जिस डेट पे आप कॉपी सबमिट करेंगे वो डेट आप यहाँ पर डालेंगे। उत्तर पुस्तिका जमा करने का दिनांक, दोनों डेट सेम कर सकते हैं, इसमें कोई अंतर नहीं आना है। आप जिस दिन पेपर आपको मिल रहा है उस दिन का भी डेट डाल सकते हैं, जिस दिन आप सबमिट कर रहे हैं उस दिन की भी डेट डाल सकते हैं। यहाँ पर डेट ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। क्लियर। पेजेस की संख्या आप लिखेंगे कितने पेज, सोलह पेज की कॉपी है, आपने मान लीजिए नौ पेज लिखे तो वहाँ पर पेजेस लिखे गए पृष्ठों की संख्या आप क्या करेंगे, नौ करेंगे। क्लियर। तो इस प्रकार से आपको ये फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी है और नीचे अपने साइन करने हैं। उसके बाद यहाँ पर नीचे कुछ दिया है संग्रहण केंद्र का नाम व सील, और इसके नीचे ये ब्लॉक्स बने हैं, इसमें आपको कोई भी एंट्री नहीं करनी है, ये आपके परीक्षक के लिए है, इन्विजिलेशन जो करेगा उसके लिए ये पार्ट दे रखा है। क्लियर। तो ये थी कॉपी को भरने की, उसकी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने की विधि। अब इसके बाद बता दें और चीज़ें क्या है। आपको जो कॉपी बनानी है उस कॉपी में आपको अपने हाथ से आंसर लिखने हैं, कहीं भी टाइप नहीं करना है, किसी भी कंप्यूटर से प्रिंट नहीं निकालना है, कोई इमेज नहीं चिपकानी है। आपको जो भी करना है, जैसे आपको परीक्षा हॉल में कॉपी मिलती है, आप जो भी करते हैं उस कॉपी में हाथ से लिखते हैं वहीं पे, तो उसी प्रकार से आपको इस कॉपी को भी लिखना है। कोई पेज, कोई इमेज, कोई डायग्राम कुछ भी आपको पेस्ट नहीं करना है, कोई टाइप नहीं होना चाहिए, कोई प्रिंटेड पेज नहीं होना चाहिए कॉपी में। क्लियर। फिर इसके बाद में आपको जो आंसर लिखना है मैक्सिमम 250 वर्ड्स का होगा, 250 वर्ड से ज़्यादा आंसर आपको नहीं लिखना है। और एक कॉपी आप बनाएंगे, जैसे मान लीजिए अगर आप फिजिक्स के स्टूडेंट हैं, भौतिक विज्ञान के छात्र हैं, तो उसके दो पेपर होते हैं, फिजिक्स फर्स्ट और फिजिक्स सेकंड। तो आपको दोनों फर्स्ट और सेकंड पार्ट एक ही कॉपी में लिखनी है। इसमें आप क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे पार्ट वन से, यहाँ पे पार्ट वन से स्टार्ट करेंगे और उसके बाद जहाँ पर आपका पार्ट वन ख़त्म होगा उसके जस्ट बाद अगले पेज में, नए पेज पे आप यहाँ पर पार्ट टू डालेंगे, भाग दो, भाग खंड बा डालेंगे और उसके आंसर क्रम से लिखेंगे। क्वेश्चंस को मिस नहीं करना है, किसी क्वेश्चन को मिक्स नहीं करना है, ध्यान देंगे। ऐसा ना हो कि एक बार खंड आ का क्वेश्चन लिखा, फिर अगला क्वेश्चन खंड बा का लिखा, फिर खंड आ का लिखा, इस प्रकार से मिक्स नहीं करना है, अदरवाइज़ आपकी कॉपी चेक नहीं की जाएगी। आपको एक कॉपी में आधे भाग में या जितने भाग हो सकते हैं, जितने पेज जा सकते हैं उतने में आपको खंड आ पूरी करनी है। उसके बाद खंड सीरियल से खंड बा पूरे करना है। पेज ज़रूरी नहीं है आपको पूरे पेज भरे ही, पेज अगर खाली रह जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस प्रकार से आपको कॉपी लिखनी है। अगर हम बात करें फाउंडेशन कोर्स के पेपर की, जो कि आपका आधार पाठ्यक्रम होता है हिंदी, अंग्रेजी और कंप्यूटर एप्लीकेशन का, तो उसके लिए आपको छः पेज की कॉपी बनानी है। जो अभी हमने बताया सोलह पेज की कॉपी बनानी है। उसके अलावा जो आपका अनिवार्य विषय ही आधार पाठ्यक्रम है, उसमें आप क्या करेंगे, छः पेज की कॉपी बनाएंगे, मतलब टोटल थ्री लीव्स लेने हैं आपको, केवल तीन पन्ने लेने हैं, उसको आपको स्टेपल कर देना है। और इसमें आधार पाठ्यक्रम वन, आधार पाठ्यक्रम टू और आधार पाठ्यक्रम थ्री तीनों की कॉपी अलग-अलग होगी, वो एक कॉपी नहीं बनानी है उसकी। तो कुल मिला के तीन कॉपी आपकी बनेगी फाउंडेशन कोर्स की, उसके अलावा तीन आपके विषय के बनेंगे, तो कुल मिला के आपके चार कॉपी आपको बनानी है। जो विषय की कॉपी होगी उसी में अंदर आपको पार्ट करके लिखना है। क्लियर। और आप ऊपर जो है दोनों पेपर का नाम डालेंगे, पार्ट वन के पेपर का शीर्षक डालेंगे और पार्ट टू पेपर का शीर्षक भी डालेंगे। आपको पूरी एंट्री आपको साफ अक्षरों में करनी है। इसके बाद बात आती है कि आपको कॉपी जमा कहाँ करनी है। तो आपको जिस महाविद्यालय में आप अध्ययनरत हैं, जहाँ आपका एडमिशन है, आपको उसी महाविद्यालय में कॉपी जमा करनी है, कहीं और कॉपी जमा नहीं करनी है। पिछली बार जो लास्ट ईयर के छात्र थे वो अगर आपको सलाह देंगे कि आप कहीं भी कॉपी जमा कर सकते हैं, हमने किया था, तो ये फैसिलिटी लास्ट ईयर थी, लेकिन इस वर्ष जो है ये फैसिलिटी नहीं है कि आप संग्रहण केंद्र, किसी भी संग्रहण केंद्र में, किसी भी कॉलेज में आप कॉपी जमा कर दें अपने ज़िले के। आपको जिस महाविद्यालय में आपका एडमिशन है उसी महाविद्यालय में जाकर आपको अपनी कॉपी जमा करनी होगी। क्लियर। इसके बाद आती है बात की आपको <clears throat> कौन कौन से पेन का यूज़ करना है। तो आपको केवल काले और नीले, ब्लैक एंड ब्लू, दो ही पेन का यूज़ करना है। इसके अलावा और कलर्ड पेन का यूज़ नहीं करना है। अगर बात करें जो छात्र स्वाध्यायी हैं, प्राइवेट रूप में पढ़ रहे हैं, तो उनको भी अपने उसी महाविद्यालय में फॉर्म को कॉपी जमा करनी जहाँ पे उन्होंने अपना फॉर्म, एग्ज़ाम फॉर्म जमा किया है। क्लियर। उसके अलावा आपको कॉपी कहीं नहीं जमा करनी है। फिर बात आती है कि आपके, आप कॉपी जमा करने के बाद आपके प्रूफ की, तो आप जहाँ कॉपी जमा करेंगे, जिस महाविद्यालय में, जिस महाविद्यालय में आप अध्ययनरत हैं वहाँ कॉपी जमा करेंगे, तो वहाँ से आपको एक रिसिप्ट दी जाएगी कि आपने इतनी कॉपी, फला नाम है, पिता का नाम है, ये रोल नंबर है, ये सब चीज़ें, पावती का फॉर्मेट हमने दिखाया है पिछली क्लास में, वो पावती होगी। उस पावती को आप महाविद्यालय में कॉपी जमा करने के बाद अपने प्रोफेसर से प्राप्त करेंगे। उस पर उनके प्रॉपर साइन किया होगा और डेट लिखी होगी जिस डेट पे आपने कॉपी सबमिट की है। आपको उसको तब तक संभाल के रखना है जब तक कि आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर दिया जाता। होता क्या है कि अगर कॉपी आपकी मिसमैच हो जाती है क्योंकि आपने कोई वहाँ साइन नहीं किया होगा महाविद्यालय में कि कॉपी जमा करने का, कोई आपके पास में अटेस्टेशन सीट नहीं होती है, तो उसका प्रूफ यही है कि आपने जो कॉपी जमा की है उसकी रिसिप्ट आप संभाल कर रखें। अगर मान लीजिए आपका किसी कारणवश विश्वविद्यालय आपका रिजल्ट रोकता है तो आप उस रिसिप्ट को शो करना होगा, बताना होगा, जिसके बेस पे आपका रिजल्ट आगे डिक्लेयर किया जाएगा। क्लियर।
फिर बात आती है कि आपको कॉपी तो जमा कर दिया, अब कुछ बात बच्चे पूछ रहे हैं कि सर प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कब होंगे, तो आपके ये जो मेन एग्ज़ाम चल रहे हैं जो होंगे तीन तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं तीन जून से, जैसे ये ख़त्म होंगे, लास्ट पेपर ख़त्म होगा, उसके बाद महाविद्यालय आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा। उसके लिए अलग से गाइडलाइन विश्वविद्यालय महाविद्यालय को देगा, उसके आधार पर उस गाइडलाइन के आधार पर महाविद्यालय आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगा। क्लियर? तो ये थी कॉपी बनाने की, कॉपी में आंसर लिखने की, कॉपी को जमा करने की पूरी जानकारी। अगर कोई आपको डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। उसके अलावा हमने बता दिया कि आपको कॉपी स्वच्छ अक्षरों में, साफ साफ अक्षरों में लिखनी है, ध्यान दीजिएगा। इसको थोड़ा भी लाइटली मत लीजिएगा कि आप फॉर्मेलिटी टाइप से कॉपी गंदी राइटिंग में लिख दिया, कैसे भी कॉपी सबमिट कर दिया, हम पास ही हो जाएंगे, अच्छे नंबर ही आ जाएंगे, तो इसकी कोई गारंटी नहीं है। आपके पास एक सुविधा दी गई है open book प्रणाली की, आप अच्छे से नेट पे सर्च कर लीजिए, बुक खोल के लिखिए, कैसे भी लिखिए, लेकिन आप आंसर उसका सही सही लिखेंगे। गलत आंसर यहाँ पर फेल भी कर सकता है आपको, क्योंकि कॉपी ये प्रॉपरली चेक की जाएंगी, जैसे आपकी मेन एग्जाम की कॉपी चेक हो जाती है। तो आप इस गलतफहमी ना रहें कि जनरल प्रमोशन किया जा रहा है तो हम पास ही हो जाएंगे, क्योंकि आप लास्ट ईयर अगर आप कोई आपके परिचित हो तो आप उनसे पूछिएगा, वहाँ पे छात्रों को सेकंड चांस तक दिया गया है, फिर बाद में उनकी ए टी के टी आई है। कुछ छात्र ऐसे होंगे जो आपके साथ ए टी के टी एग्ज़ाम इस साल देंगे, पिछले साल उन्होंने open book प्रणाली से कॉपी लिखी है, लेकिन उसके बाद भी वो ए टी के टी आए हैं, सेकंड चांस में फेल हुए हैं। उसके बाद आपके साथ आपके सीनियर जो हैं वो कॉपी इस साल भी ए टी के टी के रूप में जमा करेंगे। जो ए टी के टी छात्र हैं वो ध्यान देंगे कि आपको सभी पेपर की कॉपी नहीं लिखनी है, जिस विषय में आपकी ए टी के टी आई है केवल उसी विषय के दोनों पार्ट या तीनों पार्ट जो भी हैं आपको उतनी ही कॉपी लिख के महाविद्यालय में सबमिट करनी है। अगर मान लीजिए आपकी केमिस्ट्री सब्जेक्ट में ए टी के टी आई है तो आपको खंड आ, खंड बा और खंड सा तीनों पार्ट लिख के एक ही कॉपी में केवल केमिस्ट्री की कॉपी ही जमा करनी है। इसके अलावा आपको फिजिक्स, मैथमेटिक्स या फिर अगर आपकी बायोलॉजी है तो उसकी कॉपी सबमिट नहीं करनी है, ना ही फाउंडेशन कोर्स की। तो आपको केवल उस सब्जेक्ट की कॉपी सबमिट करनी है जिस सब्जेक्ट में आपकी ए टी के टी आई हुई है। बाकी एक्स स्टूडेंट, प्राइवेट स्टूडेंट और रेगुलर स्टूडेंट अपनी पूरे नौ पेपर जो होते हैं, यानी कि अगर हम बात करें खंड आ खंड बा मिला के तो केवल टोटल चार पेपर की कॉपी आप महाविद्यालय में जमा करेंगे। क्लियर? तो ये थी पूरी जानकारी आपके कॉपी को जमा करने की, कॉपी को बनाने की, कॉपी में आंसर लिखने की। इसके अलावा कोई और अपडेट होती है तो हम आपके तक लेकर आएंगे। तब तक चैनल साथ बने रहिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.
देना। ये लास्ट में।